ओके हेलो प्रेंट कैसे हूँ आप सब में हूँ विशी और आप देख रहें बॉंटी इन्वेश योट्यूब चैनल यस बैंक में हाल खरीददारी करनी चाहिए या रूख जाना चाहिए चलिए आज इस टोपिक पर हम डिसकस करते हैं और अभी तक आपने हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए यसे वीडियो हम हर रोज अर दिन लेते के आते हैं और जो बाज हमें घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिए जिसको आपको हमारी नोटिफिकिशन सबसे पहले मिल जाए अब हम यस बैंक के क्व और ग्रोस एंपिएस देखेंगे आप इसकी नेट इंटरेस इंकम देख लिजिए 26.54 परसन आप इसकी ग्रोस एंपिए देख लिजिए 3.22 परसन आप इसकी ग्रोस एंपिए एवरेज देख लिजिए 1.24 परसन आप इसकी आरोए देख लिजिए 1.27 परसन अब हम इसके व लीजिए 6.39% आप इसकी ROA देख लीजिए 0.45% अब हम इसके quarterly result के बारे में बात करेंगे आप इसमें interest earn देख लीजिए कितना 36.80% की एक बड़िया सी upside देखनों को मिलिए हमें आप इसमें net NPS देख लीजिए जिसमें भी 1.22% की downside देखनों को मिलिए जो हाल फिलाल में पिछला quarter है इसमें net NPS था 1.86% आप इसमें net profit देख लीजिए जिसमें भी एक क्या आए कि company ने loss बताया है जो पिछले quarter था पिछले quarter ने company ने 1506 करोड का loss बताया है मतलब कि पिछले quarter से इस quarter में 227.74% की एक बड़िया सी downside देखने को मिली है अब हम इसके annual result के बारे में बात करेंगे आप इसमें interest earn देख लीजिए 46.17% के बड़िया सी upside देखने को मिली है अब हम इसके net NPS के बारे में बात करेंगे net NPS देख लीजिए 1.22% की downside देखने को मिली है अब हम इसके net profit के बारे में बात करेंगे net profit देख लिए 59.28% के एक downside देखने को में मिली है अब हम इस company के share all in pattern के बारे में बात करेंगे promotor के पास 19.8% की इससेदारी रखी हुई है आप इसमें FIS देख लिए सबसे ज़्यादा FIS इसमें invested है आप इसमें FIS देख लिए 40.33% की इससेदारी FIS के पास है आप इसमें mutual fund देख लिए 9.54% की इससेदारी mutual fund के पास है अब इसके गिर्वी रखे हुए स्टोक के बारे में बात करेंगे promotor ने अपने 3.64% की इससेदारी गिर्वी रखी हुए अब हम आ चुके यस बैंक के चार्ट के उपर यस बैंक में आप चार्ट देखिए लगातार इधर से इधर डाउनसाइड में ही देखने को मिला बीच में एक दो कैंडल क्या ग्रीन बन लेकिन यह डाउनसाइड ही चल रहा अभी हाल फिलाल में 119 पे अभी चल रहा है आप इसमें दो सपोट लाइन हमको दीख रही है पहली सपोट लाइन है इधर देख लीजिए यह है 110 के करीब और दूसरी सपोट लाइन है वह है 102 के करेब मतलब यह 110 और 100 के बीच में मिल जाए तब आप उसमें बाइंग ओपर्चुनिटी धून सकते हैं लेकिन जो मेरा परस्नल ओपिनियन है वह मैं बोलना चाहता हूं कि मैं परस्नल ही ऐसा मानूं कि अभी हमें रूख जाना चाहिए क्यों कि उसका जो प्रॉब्लम है वह स्व अगर आपको बाइड करना है तो आप अगर क्या है कि इसको 110 और 100 के बीच में आए तब उसको बाइग करी अगर आपको ऑपर्चुनिटी मिलती है तो अगर नहीं है तो कोई बात नहीं अभी जो लॉंग तम वाले उसमें मैं कहना चाहता हूं उसको अभी रूख जाना चा से जरू दबा दिया जिसको आपको हुमारी नोटेफिकेशन सबसे पहले मिल जाए चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टटाग गुडबाई जाई इन